ट्रेडिंग प्रोसेस की शुरुआत करते हैं। ये बैंक निफ्टी का आज का प्राइस एक्शन है। अच्छा, ये जो सीरीज़ है ये कंटिन्यू इसी तरीके से चलती रहेगी। शाम के सेशन में हम लोग प्राइस एक्शन और एवरेजेस के कुछ कॉन्सेप्ट को अपना और प्रगाढ़ करेंगे और उसके साथ ही लाइव मार्केट एनालिसिस की अगले सेशन के लिए ट्रेड प्लान आपका क्या होना चाहिए उसके लिए हम पहले से एक तैयारी करके बैठेंगे, ठीक है। कल के सेशन में अगर आप लोग ध्यान करें, देखिए क्लासेस भी आपकी इसी तरीके से चलती हैं। ये जो सेशन मैं आपका कर रहा हूँ ये भी उसी का एक आप समझ लीजिए कि प्रतिबिंब की तरह है। समझिए, जो चीज़ें आपने पहले सीखी उसको हम रिवाइंड करते हुए आगे बढ़ते हैं। जो चीज़ें आपने सीखी उनको बार-बार रिपीट करते हुए आगे बढ़ते हैं, जिससे आपकी वो चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएं, आपकी उनके पकड़ मजबूत हो, आप उनको जब भी चार्ट पर देखें तो पहचान लें, ठीक है। तो देखिए, कल के सेशन में हम लोगों ने, अगर आपको ध्यान हो, डिस्कस किया कि हम लोग आवरली टाइम फ्रेम के पास हैं। आवरली टाइम फ्रेम में किसके पास हैं सर? सपोर्ट के पास है। अच्छा, आवरली टाइम फ्रेम का सपोर्ट एरिया क्या था बताइए? हम लोगों ने देखा था कि इस तरीके का स्ट्रक्चर कि प्राइस एक जगह एक रेंज बनाकर इस तरीके से चलकर गया और हम अब इस रेंज के इस तरीके से पास आ रहे थे, ठीक है। तो हम लोगों ने डिस्कस किया जब तक इस रेंज के, ये जो प्रीवियस रेंज है, अगर ये फर्स्ट टाइम रिटेस्ट है तो इस रेंज के जब तक लो ब्रेक नहीं होते तब तक हम इसको शॉर्ट सेल नहीं कर सकते। तो ये लेवल आ रहा था सैंतालीस हज़ार तीन सौ, ठीक है। ये सैंतालीस तीन सौ का लेवल अगर आपको नहीं ध्यान है, मैं आपको दोबारा यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये ये रेंज था, ये रेंज था ना, अगर आपको कल का ध्यान हो, ठीक है। इसी रेंज को हम लोगों ने कल डिस्कस किया। देखिए, आज मैं आपको मूविंग एवरेज के कुछ कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिनको आपको समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसमें मूविंग एवरेज का एक हैक की तरह, ट्रिक की तरह, जैसे मैंने आपको बॉलिंजर बैंड की कुछ ट्रिक बताई, अब लोग उसको यूज़ कर रहे हैं और वो हाईली प्रॉफिटेबल है, समझ लीजिए। अगर आपने अभी तक वो सेशन नहीं देखा है, अ, बॉलिंजर बैंड का, तो आप चैनल में जाके डायरेक्टली देख सकते हैं या आप हमसे जुड़कर भी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन को ओपन कीजिए, वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ भी जाके देख सकते हैं। देखिए, ये, ये क्या हुआ था बताइए। यहाँ पर हम लोगों ने इस तरीके से प्राइस को कंसोलिडेशन करते हुए देखा और उसके बाद ये एक डिमांड उठी, डिमांड के बाद ये एम फॉर्मेशन से सप्लाई आई और इस सप्लाई में हम इसी रेंज के पास दोबारा पहुंच गए। अब ये पहला रिटेस्ट था, यहाँ से जब से डिमांड उठी है तब से प्राइस लौट कर यहाँ नहीं आया, ठीक है। अब ये देखिए, एक बार टच कर गया ना, अब दोबारा आएगा तो ये और कमज़ोर होगा, तीसरी बार अगर आएगा तो लो ब्रेक होंगे, तब शॉर्ट सेलिंग बनेगा। पहली बार कभी भी अगर हम किसी अपने पिछले सपोर्ट एरिया के पास पहुंचते हैं तो वहां पर यही अनुमान रखते हैं कि अगर प्राइस अभी अभी आया है तो जब तक स्विंग लो ब्रेक ना हो जाए इसके प्रॉपरली तब तक शॉर्ट ना किया जाए। तो स्विंग लो ब्रेक होने का मतलब है सीधा सा सैंतालीस तीन सौ का ब्रेक होना, ठीक है। तो अब आगे के लिए भी आपके लिए यही लेवल है। आज के जो डे लो लग गए, आज के डे लो लगभग लगभग सैंतालीस तीन सौ पंद्रह तीन सौ बीस के आसपास का लो है आज का, ठीक है। इस कैंडल का अगर आप लो देखें, यहाँ पर आपको एल दिखा हुआ लिखा हुआ दिखेगा। मैं कैंडल पे कर्सर ले जाता हूँ, देखिए क्या है, सैंतालीस तीन सौ सोलह। तो तीन सौ सोलह को टच करके फिर प्राइस नीचे नहीं आया, हम लोग ऊपर की तरफ ही क्लोज करने गए।
अब अगले सेशन में प्राइस में बिकवाली कब होगी? जब आज के डे लो निकलेंगे उसके बाद। इसके पहले आप शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। अच्छा, अगर प्राइस गैप डाउन करता है, गैप डाउन करने के बाद पहली कैंडल रेड बनाता है, फिर उसके लो ब्रेक करता है, तब शॉर्ट सेलिंग का सोचा जाएगा, वो प्राइस स्ट्रक्चर को देखते हुए होगा। कॉस्ट की ओपनिंग कि जहां आज बाजार बंद हुआ इसके आसपास खुलता है तो तब तक शॉर्ट नहीं करेंगे जब तक कोई स्विंग लो ब्रेक ना हो जाए। तो सबसे बड़ा स्विंग लो आज का डे लो है। अच्छा, यहीं पर अगर हम लोग समझें कि ये इतना बड़ा सपोर्ट एरिया क्यों है, ज़रा इसको समझिए। और इसी जगह से ये जो रैली आया है ये किस तरीके से अप ट्रेंड में रैली गया है। यहाँ पर देखिए, ये जो बाइंग उठी है ये किस स्ट्रक्चर से उठी है बताइए। हमारा कौन से सेटअप पर ये बाइंग, अगर अपॉर्चुनिटी आप इसको कैच कर रहे थे, जिन ट्रेडर्स ने इनको ट्रेड किया आप लोगों को याद होगा, हम लोगों ने ट्रेड किया है इसको एट ई एम पर। आप सभी लोगों ने ट्रेड किया है, जितने लोग एट ई एम को अच्छे से समझते हैं। अब हम लोगों ने एट ई एम पर लगभग बहुत सेशन किए हैं, आगे भी मैं करते रहूँगा। तो एट ई एम पर बाइंग उठी है, तो एट ई एम में एक प्राइस स्ट्रक्चर मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर रेट एक्सपोनेंशियल मैं लगा लूँ, ठीक है, मूविंग एवरेज, ये खरीदारी है तो मूविंग एवरेज इस तरीके से प्लॉट किया और प्लॉट करके हमको क्या करना है, यहाँ पर लेंथ को एट पर शिफ्ट करना है, सोर्स को लो रखना है, खरीदारी कर रहे हैं ना, और एस एम ए को स्मूथिंग लाइन को चेंज करना है ई एम ए में, बस इतना करना होता है। थोड़ा सा इसको अगर आप डार्क कर लें तो बेहतर रहेगा आपके लिए इस तरीके से, ठीक है, इतना पर्याप्त है। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या आपको क्या बताया, अगर बाइंग उठ रही है तो बाइंग उठने का मात्र एक तरीका है। क्या तरीका है कि कोई भी प्राइस अगर खरीदारी उठा रहा है, अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी उठा रहा है, तो उसको करने के लिए उसको सिर्फ एक तरीके की ज़रूरत है कि प्राइस जब जब इस तरीके से एट ई एम के नीचे आए और लौट कर इसके ऊपर जाएगा तो आप यहीं पर लॉन्ग करेंगे। जब जब इसके नीचे आकर लौट कर ऊपर जाएगा यहीं पर लॉन्ग करेंगे, यही बताया मैंने। यहाँ पे ये स्ट्रक्चर चेंज होता है, देखिए स्विंग लो ब्रेक नहीं हुए, प्राइस दोबारा ये हाई ब्रेक करके ट्रेड करने लगा। अब मैंने आपको बताया कि जब जब इसके ऊपर लौट कर आएगा लॉन्ग करेंगे, यहाँ लौट कर आया लॉन्ग किया, प्राइस हायर साइड मोमेंटम किया, ये एक कैंडल नीचे आया फिर लौट कर आया लॉन्ग किया, प्राइस हायर साइड मोमेंटम किया, प्राइस नीचे आया लौट कर आया, फिर प्राइस ने हायर साइड मोमेंटम किया, ठीक है, इस तरीके से। अब प्राइस ने देखिए यहाँ पर लौट कर ऊपर आया, हायर साइड मोमेंटम की शुरुआत किया, स्विंग हाई ब्रेक करने से पहले लौट आया। अब यहाँ पर क्या है, short selling eight E M high से, एट ई एम हाई से आपको शॉर्ट सेलिंग मिलेगा। शॉर्ट सेलिंग का मतलब है प्राइस इसके ऊपर जाकर जब जब लौटे तब आपको बेचना होता है, ठीक है। ये एट ई एम हाई से आपको यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग के ऊपर इंट्राडे में आप लोगों ने ट्रेड किया एट ई एम को, कल भी आप लोगों ने ट्रेड किया, इसके पहले सेशन में भी ट्रेड किया। आज प्राइस ने स्विंग लो ब्रेक नहीं किए, दोपहर के सेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया था सैंतालीस चार सौ का लेवल जो इंट्राडे का सपोर्ट बन रहा था, सैंतालीस चार सौ के नीचे जब तक अच्छी क्लोजिंग नहीं होगी तब तक बाजार में कोई गिरावट नहीं, क्योंकि वो इंट्राडे का स्विंग लो था। अगर आप दोपहर का सेशन देखेंगे वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, लाइव मार्केट में हम लोगों ने इसको पहले से बात की हुई है, ठीक है। तो प्राइस में आज एट ई एम लो से बाइंग उठने की कोशिश किया क्लोजिंग के टाइम पे। तो ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको ये चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। अब एट ई एम का मैं आपको एक हैक बताता हूँ, ध्यान रखिएगा, ये कभी भी नॉन फेलियर सेटअप है। मैंने क्या बोला, नॉन फेलियर सेटअप है। नॉन फेलियर सेटअप का मतलब क्या हुआ बताइए, मैं बोलता हूँ कि प्राइस में जो प्राइस एक्शन मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप 400 बार ट्रेड कीजिएगा और 400 में आपकी ये ह्यूमन गलती होगी, हम लोगों की गलती से होगा कि आपका तीन या चार ट्रेड गलत हो जाए। ये हम लोगों का ह्यूमन डिफ़ॉल्ट है, हम लोगों की वजह से होगा। बाकी ये प्राइस एक्शन इस तरीके से है कि बहुत ही रेयर केस है कि आपको कभी कोई एक पैसे का भी घाटा दे जाए, ठीक है, इस तरीके से। और इसको आप पहचानिएगा, जाइएगा ऐसे स्टॉक्स देखिएगा, मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल अभी दिखा दूँगा और इसके बाद स्टॉक्स में जाकर, इक्विटी में जाकर, इंडेक्स में बार बार बनता रहता है। अभी मैं बैंक निफ्टी के प्राइस पर यहीं पे आपको दिखाऊँगा, समझिए। जैसे कि जब भी प्राइस अप ट्रेंड में, अप ट्रेंड का मतलब क्या हुआ कि प्राइस में ये इसका मूविंग एवरेज का लाइन है, तो हमको एक ही काम करना है। क्या करना है बताइए? हमको जब भी प्राइस इसके नीचे आकर ऊपर आता है तो मैंने आपको बताया लॉन्ग करना है। और ये कब तक करना है? लॉन्ग हुआ तो डे ये स्विंग हाई ब्रेक होगा, फिर ऊपर निकल गया तो फिर यही करना है। जब भी लौट कर आएगा, ऊपर आएगा तो लॉन्ग करेंगे। फिर स्विंग हाई निकल गया है अगर प्रीवियस, तो फिर यही काम करना है। अगर स्विंग हाई निकलने से पहले लौट आया तो अगली बार नहीं करेंगे, बस इतना ही ध्यान रखना है, ठीक है। तो जब तक ट्रेंड पॉजिटिव है तब तक आपको ये अपॉर्चुनिटी बार बार मिलता रहता है। यहाँ पर एक प्राइस एक्शन बनेगा कि जब प्राइस इस मूविंग एवरेज से ऊपर लौटेगा, जैसे कि ये मूविंग एवरेज हुआ आपका एट ई एम का लो, और इससे नीचे प्राइस ऐसे आ रहा होगा, इसके नीचे आने की कोशिश करेगा, यहाँ बंद हो जाएगा। और ऐसे प्राइस में क्या होगा, जब ये यहाँ पर क्लोज करेगा अगले सेशन में गैप डाउन करेगा। सर क्या करेगा? गैप डाउन करेगा, और गैप डाउन करके ये प्राइस इसके ऊपर आके क्लोज करेगा। मैंने क्या बोला? इसके ऊपर आके क्लोज करेगा। अच्छा, कभी-कभी प्राइस गैप डाउन करेगा और इसके नीचे खुलेगा, इस एट ई एम के नीचे ओपन होगा, ओपन होने के बाद ऐसे चलकर जाएगा और इसके नीचे ही पहली कैंडल हो सकता है क्लोज कर दे, लेकिन वो कैंडल नेगेटिव नहीं होगी, रेड कैंडल नहीं होगी, ग्रीन कैंडल ही होना चाहिए। मैंने क्या बोला? रेड कैंडल नहीं होना चाहिए, ग्रीन कैंडल ही होना चाहिए, और उसमें थोड़ा बहुत बॉडी साइज भी होना चाहिए, अपर विक थोड़ा होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ऐसी कैंडल में जब तक इसके स्विंग लो ब्रेक होने से पहले पहले अगर प्राइस इसके ऊपर आ जाए तो हम लोग हाई क्वांटिटी ट्रेड करते हैं। हाई क्वांटिटी, देखिए मैं जब क्लासेस आपकी करता हूं तो वहां भी बताता हूं, पैसा अगर आप इस मार्केट में रिटर्न्स के लिए आए हैं तो आप सोचिए कि पैसा आपके पैसे से बनेगा नहीं। दो बातें बहुत ध्यान रखिए, मार्केट में रिटर्न्स बनते हैं प्रॉफिट के पर, कि आपका जो पैसा बना है उसी पर और पैसा बनेगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, पैसा आप ना तो मेरे कहने से कमा पाएंगे ना किसी और के, पैसा बनता है खुद के बिलीफ पर, एक्सपीरियंस पे। जब आपका ट्रेड साइकोलॉजी अच्छा होगा, जब एक प्राइस एक्शन के रिपीट होते होते आप इतनी बार उसको देख लेंगे तो कई ऐसे डिप्लॉयमेंट के सेटअप बनते हैं कि आपको पता होगा कि इस सेटअप में नॉन फेलियर है, कि कोई गलती नहीं होगी। तो जब आप जहाँ पे 40 लाख लगाने बैठे हैं वहाँ पर आप वन सी आर भी यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो आपका बड़ा रिटर्न कैसे बन रहा है? आपके बिलीव पर, सेल्फ बिलीव पर बन रहा है। इतना आपने प्रैक्टिस किया प्राइस एक्शन को, इतना बेहतर तरीके से आपने प्रैक्टिस किया शुरुआती अपने इनिशियल पीरियड में, अब उसके परिणाम जाकर आपको मिलेंगे।
ठीक है, तो ये हाई क्वांटिटी डिप्लॉय कब होगी? इस प्राइस एक्शन पे। ये प्राइस एक्शन जो है ये नॉन फेलियर है, यहाँ पर एसएल हंटिंग हो जाए ये बहुत रेयर केस होगा, बहुत रेयर होगा, बहुत मुश्किल से होता है। बस एक ही बात ध्यान रखना है, ये प्राइस कभी भी अपना इस तरीके से लास्ट स्विंग लो से पहले ना लौटा हो, इसके नीचे ये इस तरीके से लौटा हो, लौटते लौटते नीचे आया हो, गैप डाउन से इसके नीचे आ गया, और गैप डाउन करने के बाद अगर कैंडल इसके अंदर आ गया तो हम एक लिमिट एसएल लेंगे, इसके नीचे का एक क्लोजिंग। ये जो कैंडल बना है, ये जो इसके ऊपर जाकर क्लोज करने की कोशिश कर रहा है, इसके नीचे का एक क्लोजिंग। और दूसरी बात, risk reward one ratio three. One ratio three का मतलब हुआ अगर आपका दस रुपए का रिस्क है तो जब तक तीस रुपया ना मिल जाए तब तक मत निकलिएगा। हाई क्वांटिटी डिप्लॉय करना है और उसके बाद हाई रिस्क रिवॉर्ड भी रखना है। दोनों ही अचीवेबल है, दोनों ही आपको मिलेंगे। आप सोचिए कि एक मिलेगा नहीं, यहाँ पर एसएल हंटिंग भी नहीं होगा। और दूसरी बात, ये वन रेशियो थ्री का टारगेट भी आप बार बार अचीव करेंगे, एक बार नहीं बोल रहा हूँ, बार बार अचीव करेंगे और बहुत जल्दी। ऐसा नहीं है कि आपको तीन चार दिन का समय लगे, नहीं, इसको आप करें आवरली टाइम फ्रेम बहुत बेहतर होगा, टू आवरली टाइम फ्रेम, दो घंटे के टाइम फ्रेम पर जितना मैंने आज तक ट्रेड किया है, मैं लगभग पिछले पाँच से छः सालों से इस प्राइस को ट्रेड कर रहा हूँ, कभी भी सिंगल स्टॉप लॉस एरिया आपका हंट नहीं हुआ। और नहीं मानते हैं लाइव मार्केट में जाइए, पहले बैक टेस्ट कर लीजिए और फिर लाइव मार्केट में जाकर इसको ट्रेड कीजिए। देखिए अब मैंने कहा कि इस कैंडल के अगर ये कैंडल बना जब तक इसके हाई निकलने के बाद प्राइस आ गया तो भी आप लॉन्ग करेंगे। पहला कैंडल ही अंदर आके क्लोज किया, एसएल क्या है, इसी कैंडल का लो, तो एसएल एरिया आपका छोटा है और इसीलिए इसका टारगेट वन रेशियो थ्री मैंने आपको बताया, एक के बदले तीन, ये कमाने की कोशिश करनी है। आइए अब अभी आवरली टाइम फ्रेम पर हम लोग हैं और पहले तो ट्रेंड देखें, फिर एट ई लो से इस तरीके का प्राइस एक्शन देखें। आइए जितनी बार मैंने क्या कहा, जितनी बार इस तरीके का प्राइस बनेगा आपको कभी भी एक भी सिंगल एसएल का आपको मौका नहीं देगा। बस आइडेंटिफिकेशन, पहचान ठीक करनी। आइए यहां पर देखिए, ये कैंडल के फॉर्मेशन यहां पर हो रहे थे। यहां पर हम लोगों ने सबसे पहला काम क्या है, स्विंग हाई ब्रेक होके प्राइस आना चाहिए। अगर लास्ट स्विंग हाई ब्रेक होने से पहले आ रहा है मतलब तकलीफ है, फिर नहीं करना है। तो ये लास्ट स्विंग हाई है, प्राइस इसके ऊपर जाकर फिर लौट कर आ रहा है, देख पा रहे हैं, इसके ऊपर जाकर फिर लौट कर आ रहा है। यहां से प्राइस ने क्या किया, गैप डाउन किया। गैप डाउन करने के बाद पहला कैंडल जाकर इसके अंदर क्लोज नहीं किया। मैंने कहा यही हाई मार्क कर लीजिए, क्या कहा मैंने, यही हाई मार्क कर लीजिए। अब ये आपका एसएल एरिया है नीचे, ये ये रेंज सैंतालीस छः सौ इकसठ से पाँच सौ तिरसठ, लगभग लगभग सौ पॉइंट का आपका बैंक निफ्टी में स्पॉट प्राइस में एसएल एरिया है, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, कम से कम तीन गुना, जब तक तीन सौ पॉइंट का, ये क्या है, छः सात सौ साठ, दो सौ पॉइंट का एसएल है, तो जब तक छह सौ पॉइंट ना मिल जाए निकलना नहीं है सर। वन रेशियो थ्री लेकर ही जाना है। अच्छा, इसको इंट्राडे में भी ट्रेड करते हैं, इंट्राडे में, लेकिन गैप अप प्राइस इंट्राडे में तो करेगा नहीं, करेगा कब, gap up gap down price करता है ओपनिंग पे, तो ओपन पे ही आपको ट्रेड करने का मौका मिलेगा, बाकी मिलेगा नहीं। तो अलग अलग इंडेक्स को अलग अलग सेशन को ट्रेड कीजिए। आप पांचों इंडेक्स का एक अपना वॉच लिस्ट रखिए, मिड कैप का, फिन निफ्टी का, निफ्टी का, बैंक निफ्टी का और सेंसेक्स का।
जब भी जहाँ गैप डाउन इस तरीके का मिले और हायर इस तरीके का हायर हाइस का फॉर्मेशन बन रहा हो और गैप डाउन मिल जाए, प्राइस पहली कैंडल में लौट कर ऊपर आ जाए पाँच दस पंद्रह मिनट, वहाँ भी आप इसको ट्रेडेबल है, वहाँ भी आप इसको ट्रेड कर सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर भी, ठीक है। इसी तरीके से अब ये हाई निकला है, हाई निकलने के बाद मैंने क्या कहा, 770 से 600 पॉइंट, 770 से 600 पॉइंट कितना होता है, 600 पॉइंट सैंतालीस तीन सौ का टारगेट आपको मिलना चाहिए। सैंतालीस सात सौ सत्तर है तो सैंतालीस चार सौ के आसपास का टारगेट मिलना चाहिए। अब देखिए सैंतालीस चार सौ प्राइस कब पहुंच रहा है, ये देखिए 430 के आसपास पहुंचा, वहां से दोबारा डिप लिया। बात क्लियर हुआ, 430 के आसपास पहुंचा, वहां से दोबारा डिप लिया। इसका मतलब है कि ये आपका पूरा वन रेशियो थ्री, ये देखिए ये जो वन रेशियो थ्री बोल रहा हूं, मैं वन रेशियो फोर नहीं बोल रहा हूं, वन रेशियो टू नहीं बोल रहा हूं, मैं वन रेशियो थ्री ही बोल रहा हूं, एक के बदले तीन बोल रहा हूं मैं। इसका मतलब है कि यही मिलेगा आपको, ठीक है, एक के बदले तीन ही इस समय आपको मिलेगा यहाँ पर। अब देखिए दोबारा प्राइस इस तरीके से हायर राइस के मोमेंटम में है, ये तीन पंद्रह का क्लोजिंग, अगले सेशन में प्राइस ने गैप डाउन किया और गैप डाउन करके पहला ही कैंडल आके अंदर क्लोज कर गया, पहला ही कैंडल अंदर आके क्लोज कर गया। ये आपका एसएल एरिया, ये देखिए पाँच सौ सैंतालीस पाँच सौ का आपका ये, और ये दो सौ इक्यासी दो सौ अस्सी मान लेता हूँ, तीन सौ बीस पॉइंट का एसएल है, तीन सौ बीस पॉइंट का एसएल है, लगभग साढ़े छः सौ पॉइंट चाहिए मुझे प्राइस। साढ़े छः सौ पॉइंट का मतलब है पाँच सौ का सैंतालीस पाँच सौ का प्राइस कहाँ पहुँचना चाहिए, अड़तालीस हज़ार सौ के आसपास तो पहुँचना चाहिए। तो ये देखिए ये अगले सेशन में गैप डाउन करते ही अड़तालीस हज़ार एक सौ अस्सी दिखाया था, उसके बाद रिट्रेस करके दोबारा गया है। तो इस तरीके के मोमेंटम जब आप कैच कर लें, ये तो बहुत आसान है, सिर्फ गैप डाउन होना चाहिए और प्राइस में हायर हाइस के फॉर्मेशन होना चाहिए। लास्ट स्विंग हाई ब्रेक करके फिर गैप डाउन हुआ है, ठीक है। इसी तरीके के प्राइस एक्शन को आपको ट्रेड करना है। गैप डाउन करे और वो हायर हाइस के फॉर्मेशन में हो और दोबारा से इस तरीके से एट एमा के ऊपर आ जाए, यही एसएल एरिया इसके साथ निकल जाइए। अगर आप इसके साथ स्प्रेड्स बनाएंगे, हैच करेंगे तो उससे बेहतर तो कोई विकल्प है नहीं, वो सबसे बेहतर है। छः आठ सौ पॉइंट के मोमेंटम में आपको बहुत बड़ा पैसा मिलता है और आप आसानी से पोजिशनल होल्ड करके जा सकते हैं अपनी ट्रेड को। इंट्राडे करना ज़रूरी नहीं है, आसानी से होल्ड करके जाइए, ठीक है। अब इस पूरे आपको सेशन में कोई भी डाउट रह गया हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप आगे कौन से टॉपिक सीखना चाह रहे हैं वो आप बताइएगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास कॉन्टैक्ट डिटेल है, टेलीग्राम व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक है। शुभ रात्रि, धन्यवाद।